बोट ने अपना न्यू नेकबैंड लॉन्च कर दिया है boat Rockerz 330। अब इसमें आपको ANC मिल जाता है, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन। वैसे बहुत सारे अच्छे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं। तो आगे मैं आपको इसका प्रॉपर एक डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ, सारे फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं।
boAt Rockerz 330 ANC neckband का बॉक्स कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। बॉक्स के ऊपर में आपको जो है फोटो वगैरह देखने को मिल जाएगी और बहुत सारे फीचर्स के बारे में बताया गया है बॉक्स के ऊपर में ही। जैसे आप इसको स्लाइड करते हो तो एक और बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम मेरे को लग रही है। जैसे आप इसको ओपन करते हो यहाँ पर आपको एक जो है डेमो बेसिकली दिया गया है किस तरह से आपके इसके फिजिकल कीज वगैरह को यूज़ करना है। इसमें सबसे पहले आपको नेक बैंड कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। फिर इसमें type A to type C का आपको एक केबल मिल जाएगा नेक बैंड को चार्ज करने के लिए। इसमें आपको यूजर मैनुअल मिल जाती है, वारंटी कार्ड और एक बोट का स्टिकर देखने को मिल जाता है। इसमें आपको two pair extra ear tips भी देखने को मिल जाती हैं। वैसे अगर नेक बैंड्स के हम डिज़ाइन और बिल्ड की बात कर लें तो जैसे आप इसको फर्स्ट टाइम देखोगे दिखने में ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम आपको लगेगा। वैसे आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको इसकी फिजिकल कीज़ देखने को मिल जाती है। ANC का डेडिकेटेड एक बटन मिल जाता है, यहाँ पर volume up and down और मल्टी फंक्शनल की मिल जाती है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। इस जगह पर आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसको चार्ज करने के लिए। अब ये वाला जो आपको एरिया मिलता है और दूसरी साइड में जो बैटरी कंपार्टमेंट का एरिया है, ये दोनों आपको मेटल बिल्ड इतना एरिया देखने को मिलेगा। ऊपर साइड में आपको रबरिश टाइप का कुछ मटेरियल मिल जाता है। आप इवन इसको फोल्ड करके पॉकेट में भी रख सकते हो, इतना ये छोटा हो जाता है। अगर इसके वायर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको ब्रेडेड वायर तो नहीं मिलते हैं, लेकिन वायर की क्वालिटी मेरे को काफ़ी सही लगी और लेंथ भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाती है, नॉर्मली जितनी होनी चाहिए। अगर आप, अगर आप ईयरबड्स की बात कर लो तो इस दोनों साइड में आपको बोट का लोगो मिल जाएगा और इसी जगह मैग्नेट है जहाँ से ये आपस में अटैच हो जाते हैं कुछ इस तरह से। तो अगर आप इनको नेक में डालोगे तो इधर उधर नहीं जाएंगे, आपस में ऐसे अटैच रहते हैं। और यहाँ पर आपको इसका ट्रांसपेरेंट डिज़ाइन देखने को मिल जाता है जहाँ पर अंदर का आपको स्पीकर वगैरह देखने को मिल जाएगा। वैसे ईयरबड्स का जो साइज़ है थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि इसमें आपको बड़े ड्राइवर्स देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल अगर आप इसका बिल्ड देखो, डिज़ाइन देखो तो मेरे को सच में ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। और वैसे क्विकली अगर आपको फीचर्स के बारे में बता दूं तो इसमें थर्टीन एम एम के ड्राइवर्स देखने को मिल जाते हैं, ANC मतलब एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन मिल जाता है, ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाती है, 24 आवर्स का आपको टोटल म्यूजिक प्लेबैक टाइम मिल जाता है और ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। तो 10 मिनट चार्ज करोगे तो 5 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाता है। ड्यूल पेयरिंग है इसके अंदर में, I P x four की रेटिंग है, स्वेट और स्प्लैश रेसिस्टेंट है, ब्लूटूथ वर्जन 5.2 आपको इसमें देखने को मिल जाता है।
वैसे अगर ऑडियो साइड से बात करें तो इसमें आपको थर्टीन एम एम के Big drivers देखने को मिल जाते हैं जो आपको पंची बेस ऑफर करते हैं। अगर आप बेस लवर हो तो डेफिनेटली आपको ये नेक बैंड पसंद आने वाले हैं क्योंकि इसमें बेस काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है। वोकल्स, इंस्ट्रूमेंटल साउंड वगैरह ये क्रिस्प एंड काफ़ी क्लियर आपको सुनाई देते हैं क्योंकि पिछले कुछ टाइम से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। इसका म्यूजिक एक्सपीरियंस काफ़ी सही होने वाला, आपको वहाँ पर कोई भी कमी इसमें देखने को नहीं मिलेगी।
आपका म्यूजिक एक्सपीरियंस और बेटर बनाने के लिए कंपनी ने इसमें dirac ऑप्टियो टेक्नोलॉजी भी दी है। तो अगर आप मल्टी फंक्शनल की को सिर्फ दो बार कंटिन्यूअस प्रेस कर देते हो तो ये मोड इनेबल हो जाता है और ये सेमी ऑटोमेटिक ट्यूनिंग करता है। बेसिकली आपके म्यूजिक को थोड़ा सा इनहेंस करता है, उसमें थोड़ी सी ट्यूनिंग करता है और एडवांस ऑडियो प्रोसेसिंग करता है। तो अगर आप इस मोड का यूज़ करते हो तो आपका म्यूजिक एक्सपीरियंस और बेटर हो जाएगा।
वोकल्स वगैरह थोड़े से और इम्प्रूव हो जाएंगे इस एल्गोरिदम की मदद से।
ANC को टेस्ट करने के लिए मैं आउटडोर आ चुका हूँ। जस्ट मैंने नेक बैंड को भी लगाया है और ANC को एक्टिवेट किया है। पूरी तरीके से बैकग्राउंड नॉइस यहाँ पर रिड्यूस हो चुकी है, मुझे बिल्कुल कुछ भी यहाँ पर सुनाई नहीं दे रहा है। इतना अच्छा इसका ANC फिलहाल अभी काम कर रहा है। और अभी मैं 20% वॉल्यूम पे म्यूजिक सुन रहा हूँ, म्यूजिक के अलावा मुझे यहाँ पर कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। तो इतना मैं बोल सकता हूँ कि जो इसका ANC है इतने अच्छे तरीके से काम कर रहा है कि मैं आपको बोल नहीं सकता। आप भी अगर आप आउटडोर इसको यूज़ करेंगे तभी इसका असली बेनिफिट आपको पता चलेगा।
इसमें आपको बिल्ट इन ANX technology मिल जाती है। इसका यूज़ कहाँ पर आएगा, अगर आप फ़ोन कॉल्स पे बात करते हो तो माइक्रोफोन बहुत हद तक बैकग्राउंड नॉइस को रिड्यूस कर देता है, आपकी जो वॉइस है वो क्रिस्प एंड क्लियर जाती है सामने वाले बंदे के पास में। तो अभी मैं आपको इसका एक डेमो दिखा देता हूँ, आपको बेटर आइडिया लग पाएगा।
अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हो वो इसी नेक बैंड के माइक्रोफोन से जा रही है। आउटडोर मैं यूज कर रहा हूँ तो आपको बेटर आइडिया लग पाएगा कितने हद तक ये बैकग्राउंड नॉइज को रिड्यूस करता है और आपकी जो वॉइस है वो सामने वाले बंदे के पास में किस तरह की जाने वाली है।
यहाँ पर आपको जो ये फिजिकल कीज मिलती है, अगर मल्टी फंक्शनल की को एक बार आप प्रेस करते हो तो म्यूजिक प्ले या फिर पॉज हो जाएगा सिंगल क्लिक पे। प्लस वाला जो बटन है इसे आप वॉल्यूम इंक्रीज कर सकते हो और अगर आप इसको लॉन्ग प्रेस करके रखते हो तो नेक्स्ट सॉन्ग भी हो जाता है। और जो माइनस वाला यहाँ पर बटन दिख रहा है इसको अगर आप प्रेस करते हो तो वॉल्यूम कम हो जाता है। अगर आप इसको लॉन्ग प्रेस करके रखते हो तो यहाँ पर आपको प्रीवियस सॉन्ग इसमें जो है वो हो जाएगा फ़ोन का। अगर फ़ोन के वॉइस असिस्टेंट को एक्टिवेट करना है तो मल्टी फंक्शनल की को आपको लगातार तीन बार प्रेस करना होगा, आपके फ़ोन का वॉइस असिस्टेंट एक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आपको dirac FTO mode enable करना है तो मल्टी फंक्शनल की को दो बार आपको कंटिन्यूसली प्रेस करना होगा, ये मोड इनेबल हो जाएगा। और ऑफ करने के लिए भी आपको दो बार प्रेस करना होगा, डिसेबल हो जाएगा। अगर कोई कॉल आई है तो आप सिंगल क्लिक पे कॉल को रिसीव कर सकते हो और कट करना हो तो आपको एक बार इसको फिर से प्रेस करना होगा, आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। अगर इनकमिंग कॉल आई आपको रिसीव नहीं करना है तो आपको इसे दो बार प्रेस कर देना होगा, कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। जैसे जो आपको ANC वाला ये बटन दिख रहा है इसमें आपको तीन मोड मिल जाते हैं। एक बार अगर आप फर्स्ट टाइम प्रेस करोगे तो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन एक्टिवेट हो जाता है, फिर से प्रेस करोगे तो एम्बियंट साउंड जो है वो इसका इनेबल हो जाएगा और एक बार फिर से अगर आप तीसरी बार प्रेस करते हो तो ये नॉर्मल मोड में अपने वापस आ जाता है।
जितना प्रीमियम एक्सपीरियंस आपको ऑडियो का होगा उतना ही बेटर एक्सपीरियंस आपको बैटरी का भी होगा, क्योंकि इसमें आपको 24 आवर का टोटल म्यूजिक प्लेबैक टाइम मिल जाता है। तो अगर आप इसको फुल चार्ज करोगे तो 24 घंटे का ऑलमोस्ट आपको बैटरी बैकअप मिल जाएगा। बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम हो जाएगा अगर आप A N C active noise cancellation को यूज़ करते हो, उस केस में आपको 20 घंटे के आसपास का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। वैसे यह फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, तो अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करते हो तब आपको 5 घंटे का म्यूजिक प्लेबैक टाइम देखने को मिल जाएगा। तो अगेन बैटरी बैकअप काफ़ी सही मिल जाता है, एक दिन आपका पूरे आराम से निकलने वाला है और फास्ट चार्जिंग भी इसकी काफ़ी बेटर मेरे को लगी है। तो ओवरऑल दोस्तों कुछ इन्हीं फीचर्स के साथ में boat Rockerz 330 neck band जो है वो India में लॉन्च हुआ है। इसकी जो प्राइस है 1499 यानी कि 1500 रुपये रखी गई है और 1500 के हिसाब से अगर आप देखते हो तो आपको प्रीमियम लेवल का ऑडियो एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। A N C mode active noise cancellation इसका सच में काफ़ी अमेजिंग तरीके से काम करता है।
और इसमें आपको एक बड़ी बैटरी लाइफ भी देखने को मिल जाती है। तो बिल्कुल मैं आपको रिकमेंड करूंगा, 1500 के आसपास आपका बजट है तो डेफिनेटली आप इसे बाय कर सकते हो। कोई कमी फिलहाल मुझे इसमें देखने को नहीं मिली है। बाकी आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस नेक बैंड को लेकर नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करिए और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं लेके आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में।